Hello everyone and welcome to Pepcoding. I hope you all are extremely good. तो आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Increment operaotrs के बारे में, ठीक है। तो हम जैसे कि हमें पता है कि सी प्लस प्लस और JAVA जैसी लैंग्वेजेस में हमारे पास होते हैं Increment operaotrs लाइक दिस, ठीक है, ऐसे डिनोट करते हैं हम उन्हें, ठीक है। ये क्या करते हैं कि अगर हम ऐसे लिखेंगे कि लेट सपोज हमने एक वेरिएबल लिया ए, उसमें वैल्यू स्टोर कर दी थ्री, ठीक है। अब अगर हम इसको ऐसे लिखेंगे, ये क्या हो जाएगा, ये क्या करेगा, ए को इंक्रीमेंट कर देगा वन से, ठीक है। इसमें क्या हो जाएगा, ये पहले ए को रीड करेगा थ्री और फिर उसमें वन ऐड कर देगा और हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा फोर, ठीक है। ऐसे ही हमारे पास होता है, ये होता है Post-Increment कि हमने इसको वेरिएबल के बाद यूज़ करा। एक हमारे पास होता है Pre-Increment कि हमने पहले वेरिएबल को इंक्रीमेंट करा फिर उसको यूज़ करा। इसमें क्या करता है, वो पहले फोर को इंक्रीमेंट कर, अब ए की वैल्यू फोर हो गया ना, तो वो पहले ए को इंक्रीमेंट करेगा और फिर उसको यूज़ करेगा, ठीक है। इसमें क्या करेगा, वो पहले ए को यूज़ करेगा और फिर उसको इंक्रीमेंट कर देगा वन से, ठीक है। इसमें पहले प्लस वन करेगा और फिर उसको यूज़ करेगा, ठीक है। तो ये हमारे पास होते हैं Increment operaotrs Java और सी प्लस प्लस में। अब हम आते हैं अपने पाइथन पे। पाइथन में हमारे पास ऐसा कोई ऑपरेटर नहीं होता इंक्रीमेंट ऑपरेटर, ठीक है। तो हम पहले ये डिस्कस करते हैं कि ये हम बाद में डिस्कस करेंगे कि पाइथन में इंक्रीमेंट ऑपरेटर क्यों नहीं होता, ठीक है। और हम पहले डिस्कस करते हैं कि अगर हमने किसी वेरिएबल को इंक्रीमेंट करना पाइथन में तो हम कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो हम क्या यूज़ करते हैं, फॉर एग्जांपल हमने एक वेरिएबल ए ले लिया थ्री, अब हमने इसकी वैल्यू करनी है फोर, ठीक है। एक तो हमारे पास क्या होता है, हम क्या करते हैं, a is equal to A plus one, तो क्या होगा, लेफ्ट में एक में क्या स्टोर हो जाएगा, पहले वो राइट को इवेलुएट करेगा, ठीक है। वो क्या करेगा, थ्री प्लस वन करेगा, क्या आ जाएगा फोर, वो फिर ए में क्या स्टोर कर देगा फोर, ठीक है, ए में कर देगा स्टोर फोर, ठीक है। एक हमारे पास तरीका होता है like this, A plus equal to one, ठीक है। इसमें वो क्या करेगा, इसमें वो पहले ए की वैल्यू रीड करेगा, ठीक है। ये सिंपल असाइनमेंट ऑपरेटर, ये हमारे पास होता है सिंपल असाइनमेंट ऑपरेटर, ये हमारे पास इनको हम बोलते हैं augmented assignment operator, augmented assignment operator, ठीक है। ये जो सिंपल असाइनमेंट ऑपरेटर होते हैं इनमें क्या होता है कि पहले वो लेफ्ट में जो राइट में जो वैल्यू है उसको इवेल्युएट करता है और लेफ्ट में जो वैल्यू है वो लेफ्ट के वाले वेरिएबल में उसको स्टोर कर देता है, ठीक है। और ऑगमेंटेड असाइनमेंट ऑपरेटर में क्या होता है कि ये पहले लेफ्ट में जो वैल्यू है उसको रीड करता है और फिर उसको इससे इन इस ऑपरेटर को यूज़ करके उसको अपडेट कर देता है, ठीक है। वो पहले लेफ्ट को रीड करेगा और फिर इसको अपडेट करेगा। वो पहले ए को रीड करेगा कि थ्री है और फिर वो ए में वन प्लस करके ए को क्या बना देगा फोर, ठीक है।
तो ये एक मेथड है जिससे कि हम अब पाइथन में अपने वेरिएबल्स को इंक्रीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो कैसे, आइए एक एग्जांपल लेके देखते हैं। फॉर एग्जांपल मैंने एक वेरिएबल लिया फाइव, ठीक है, मैंने प्रिंट कर दिया a plus equal to five, ठीक है। तो इसको रन करके देखते हैं, ये ऐसे सीधा प्रिंट नहीं होगा, पहले ए को कर देते हैं हम इंक्रीमेंट, ठीक है, और फिर प्रिंट कर देते हैं ए, ठीक है, ऐसे करते हैं, इसको वन से इंक्रीमेंट करना है, ठीक है। तो हमारे पास क्या आ गया सिक्स, उसने फाइव की ए की वैल्यू थी फाइव, उसने उसको इंक्रीमेंट कर दिया वन से, तो हमारे पास क्या आ गया सिक्स, ठीक है। इंक्रीमेंट ऐसे ही अगर हम इंक्रीमेंट ऑपरेटर की बात करें तो वो क्या करता था, वो हमेशा वन से इंक्रीमेंट करता था। हमने लिखा ए प्लस प्लस, तो अगर ए की वैल्यू थ्री है होगी फोर, फोर है तो होगी फाइव, ठीक है। ये हमेशा वन से इंक्रीमेंट करता था। अगर हमने इसमें भी पाइथन में भी इंक्रीमेंट ऑपरेटर को ही वो करना है, ठीक है, उसकी फंक्शनैलिटी देखनी है, तो हमें यहाँ पे वन यूज़ करना पड़ेगा। वैसे हम इस ऑगमेंटेड असाइनमेंट ऑपरेटर को यूज़ करके ए की वैल्यू को किसी भी वेक्टर, किसी भी फैक्टर से इंक्रीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने यहाँ लिख दिया फाइव, तो ये क्या करेगा, ए को इंक्रीमेंट कर देगा फाइव से, ठीक है। पहले ए क्या, ए क्या था फाइव, उसने फाइव उसमें ऐड कर दिया, बन गया टेन। लेकिन हम यहाँ फंक्शनैलिटी किसकी, किस किस ऑपरेटर की फंक्शनैलिटी के बारे में बात कर रहे हैं, इंक्रीमेंट ऑपरेटर की। तो इंक्रीमेंट ऑपरेटर हमेशा वन से इंक्रीमेंट करता है, तो हम इस स्टेटमेंट को यूज़ करके अपने इंक्रीमेंट ऑपरेटर को फंक्शन में ला सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही अगर ए की वैल्यू है टेन, तो ये इंक्रीमेंट होके क्या हो जाएगी इलेवन, ठीक है। तो हम इस स्टेटमेंट को यूज़ करके इंक्रीमेंट ऑपरेटर को इंक्रीमेंट ऑपरेटर ना इम्प्लीमेंट कर सकते हैं पाइथन में, ठीक है। अगर हम सिंपल ये यूज़ करेंगे तो ये भी हम अभी बात करेंगे कि अगर हम ये ऑपरेटर पाइथन में यूज़ करेंगे तो हमारे पास क्या रिजल्ट आएगा, ठीक है। अब अगर हम बात करें कि पाइथन में ये फंक्शन क्यों नहीं होता, ठीक है, तो ये एक डिज़ाइन डिसीजन है कि जब डिज़ाइनर्स Python language लैंग्वेज को डिज़ाइन कर रहे थे, ठीक है, तो उन्होंने इसको ज़रूरी नहीं समझा, ठीक है, उन्होंने इस ऑपरेटर को इम्प्लीमेंट करना ज़रूरी ही नहीं समझा, इसलिए ये ऑपरेटर पाइथन में इम्प्लीमेंट नहीं होता, ठीक है। हमारे पास ये भी उन्होंने सोचा कि हमारे पास किसी भी वेरिएबल को इम्प्लीमेंट इंक्रीमेंट करने के लिए ये स्टेटमेंट है, इसलिए उन्होंने इस फंक्शन को इम्प्लीमेंट ही नहीं करा पाइथन में, ठीक है। तो ये क्या है, ये एक डिज़ाइन डिसीजन है कि जो पाइथन के डिज़ाइनर्स थे जब वो लैंग्वेज डिज़ाइन कर रहे थे तो ये उनका डिसीजन था कि ये इस ऑपरेटर को इम्प्लीमेंट करना ज़रूरी नहीं है, ठीक है। अगर आप सी प्लस प्लस और Java में करोगे तो उसमें उन, उन डिज़ाइनर्स का ही डिसीजन था कि इस ऑपरेटर को इम्प्लीमेंट करना है। पाइथन के डिज़ाइनर्स ने ये ज़रूरी नहीं समझा, इसलिए इस ऑपरेटर को इम्प्लीमेंट ही नहीं करा, ठीक है। तो ये एक सिंपल सा डिज़ाइन डिसीजन है कि इंक्रीमेंट ऑपरेटर पाइथन में क्यों नहीं है। अब हम बात करते हैं कि अगर हम इंक्रीमेंट ऑपरेटर यूज़ कर लेंगे तो क्या होगा, ठीक है। अब अगर हम increment operator post increment operator use करेंगे पाइथन में तो ये क्या करेगा, ये हमें देगा एरर। क्यों? क्योंकि जब हम किसी ऑपरेंड के बाद में ये ऑपरेटर यूज़ करते हैं तो पाइथन इसको काउंट करता है एज अ बाइनरी ऑपरेटर, ठीक है, जो कि है एडिशन का, ठीक है, एडिशन, ठीक है। तो एडिशन क्या आप एक्सपेक्ट करता है कि मेरे पास कोई ऑपरेंड आया, उसके बाद ये अगर ऑपरेटर आया तो इसके बाद भी कोई वेरिएबल कोई ऑपरेंड ही आएगा, ठीक है, जैसे बी सी कुछ। तो जब उसके पास ये अगेन अगेन ये आ जाता है एक प्लस ऑपरेटर, तो ये क्या दे देता है, सिंटैक्स एरर, ठीक है। तो लाइए चेक करते हैं। अगर हम यहाँ लिख देंगे ए प्लस प्लस तो ये हमें क्या दे देगा, सिंटैक्स एरर, ठीक है। क्योंकि ये क्या एक्सपेक्ट करता है कि ये प्लस क्या एक बाइनरी ऑपरेटर है एडिशन का, इधर भी ऑपरेंड होना चाहिए इधर भी ऑपरेंड होना चाहिए, ठीक है। तो जब उसको अपने राइट वाली साइड में ऑपरेंड नहीं मिलता तो वो क्या दे रहा है, सिंटैक्स एरर। अब जब हम Pre-Increment यूज़ करेंगे लाइक दिस, ठीक है, तो ये क्या करेगा कि पाइथन में यूनरी ऑपरेटर है प्लस माइनस, ठीक है। तो हम लिखते हैं प्लस फाइव, वो क्या होता है फाइव के इक्वल, हम लिखते हैं माइनस फाइव, वो क्या होता है माइनस फाइव के इक्वल, ठीक है। तो अगर हम ऐसे लिखेंगे प्लस माइनस फाइव तो ये क्या करेगा हमें रिटर्न माइनस फाइव। अगर हम लिखेंगे प्लस प्लस फाइव, अगर हम इसको ऐसे लिखेंगे प्लस प्लस फाइव, तो पाइथन इसको क्या काउंट करेगा एज ए यूनरी ऑपरेटर, ठीक है, ऐसे। तो ये क्या रिटर्न करेगा हमें फाइव भी, ठीक है। आइए इससे भी चेक करते हैं, प्लस प्लस ए, तो ये क्या रिटर्न कर रहा है टेन ही। इसने क्या इसको काउंट करा है as a unary operator like this की plus plus a, plus a क्या होगा ए, प्लस ए अगेन क्या होगा ए, ठीक है। तो उसने क्या रिटर्न कर दिया ए, ठीक है। तो अगर हम Post-Increment यूज करेंगे पाइथन में ये देगा हमें एरर, अगर हम Pre-Increment ऑपरेटर यूज करेंगे ये काउंट होगा एज अ यूनरी ऑपरेटर, ठीक है। तो इसलिए ये पाइथन में इंक्रीमेंट ऑपरेटर एग्जिस्ट ही नहीं करता, ये क्या था एक डिज़ाइन डिसीजन है, ठीक है। और अगर हमें हमने वेरिएबल को इंक्रीमेंट करना है तो सिंपली हम क्या स्टेटमेंट यूज करेंगे, name of the variable this symbol one, ठीक है। ये क्या एक ऑगमेंटेड असाइनमेंट ऑपरेटर है, ठीक है, ये वाला, ठीक है। तो ये क्या करेगा, ए की वैल्यू को रीड करेगा और उसमें वन को ऐड कर देगा, ठीक है। तो इस स्टेटमेंट से हम क्या कर सकते हैं, ए की वैल्यू को इंक्रीमेंट बाय वन।
ठीक है, तो आई होप कि आपको समझ में आ गया कि इंक्रीमेंट ऑपरेटर Python में क्यों नहीं है और अगर हम इसको यूज़ करेंगे तो क्या होगा और हम किसी भी वेरिएबल को इंक्रीमेंट कैसे कर सकते हैं बाय यूजिंग Python. ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें। Thank you for watching.